हेलो दोस्तों, मैं हूं Rohit Khurana, आपका होस्ट Intellect Digest Hindi पे, और ये है टेक्नो का Spark Go. ये फ़ोन आज ही लॉन्च हुआ है जब हम इसका वीडियो बना रहे हैं, और ये आता है पाँच हज़ार चार सौ निन्यानवे, लगभग साढ़े पाँच हज़ार की कीमत पे। और इसके साथ में आपको ऑफर में एक ओराइमो का ब्लूटूथ हेडसेट मिल रहा है। ये वायरलेस ब्लूटूथ हेडसेट जो है ये मोनो टाइप हेडसेट है, जैसे कि पुराने टाइम पे आप यूज़ करते थे। ये लगभग आठ सौ रुपये की कीमत का है और इसके साथ ऑफर में आता है। फिलहाल ये लॉन्च ऑफर में है, तो आपको जो इफेक्टिव कीमत है वो लगभग फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड यानी सैंतालीस सौ रुपये के आसपास पड़ेगी इसकी। आ, इसका हम रिव्यू अभी नहीं कर रहे हैं, मैं आपको सिर्फ ये दिखाना चाहता था कि साथ में ऑफर में आता है, इसको भी हम साइड में रख देते हैं। हम बात करेंगे Tecno Spark Go की, और हम बात करेंगे क्योंकि इसका नाम जो है वो गो है, तो मेरे को लगा कि शायद ये एंड्रॉयड गो सीरीज का फ़ोन है, जबकि ये नहीं है, ये एंड्रॉयड नाइन के साथ आता है। तो आ, वो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। I don't know इसका नाम इन्होंने गो क्यों रखा, क्योंकि ये सस्ती कीमत पे आता है। और इससे मिलते जुलते नाम का एक फ़ोन है Redmi Go, जो कि एंड्रॉयड गो ओ एस के साथ आता है और इससे कम स्पेसिफिकेशन में आता है। मैं आपको क्विक कंपैरिजन उसके साथ भी बताऊंगा कि क्या क्या फ़र्क है। इस फ़ोन के बारे में बात करेंगे, अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे कि इसके क्या फीचर्स हैं। इससे कुछ पिक्चर्स क्लिक करके देखेंगे और आपको बताएंगे क्या आपको Tecno Spark Go खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। शुरुआत करते हैं अनबॉक्सिंग के साथ। तो सबसे पहले इस फ़ोन को खोल लेते हैं, बट मैं बॉक्स को खोलूँ उससे पहले आपको फटाफट से इसके बॉक्स पे क्या क्या मेंशन है वो बता देता हूँ। देख के आपको पता चल रहा होगा कि इसमें एक डॉट नोच डिस्प्ले आता है। यहाँ पे एक डॉट नोच दिखाई गई है, यहाँ पे फ्रंट फ्लैश भी दिख रही है, जो कि यहाँ देखने में फ्लैश ही लग रही है मुझे। यहाँ पे कुछ फीचर्स और बताए गए हैं। फेस अनलॉक के साथ आता है, four G V O L T support है, इसमें इनफैक्ट ड्यूअल वोल्टी का सपोर्ट है, सिक्स पॉइंट वन इंच का डिस्प्ले है, video chat with beauty mode, made in India, ये इंडिया फैक्ट्री में इसको बना रहे हैं। और साथ ही में यहाँ पे टेक्नो मैनचेस्टर सिटी का ब्रांडिंग है और यहाँ लिखा है कि one time screen replacement, hundred day replacement, अगर सौ दिन के अंदर आपसे इसका स्क्रीन टूट जाता है तो वो इसको रिप्लेस करके देंगे, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। टेक्नो के कई फ़ोन्स में मैंने देखा है ये स्क्रीन रिप्लेसमेंट वारंटी, जो कि आपको ज़्यादातर ब्रांड्स में नहीं मिलती है, इसके साथ में मिल जाती है। काफ़ी कम कीमत का फ़ोन है, काफ़ी किफ़ायती फ़ोन है, ये साढ़े पाँच हज़ार से भी कम कीमत पे है। तो आइए देखते हैं कि इस फ़ोन का लुक कैसा है। दिखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे एक हल्का सा पैटर्न दिया गया है, शायद इस एंगल से आप अच्छे से देख पाएंगे। और ये ड्यूअल टोन फिनिश है, तो काफ़ी प्रीमियम फिनिश दिया है इन्होंने इसमें। यहाँ पे ये लगभग डार्क ब्लू है या लगभग ब्लैक जैसा है, और यहाँ पे लाइट ब्लू है, और इसमें ऐसा लाइंस वाला पैटर्न है। मैं इसको थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करता हूँ तो आप देख पाएंगे इसको।
यहाँ पे टेक्नो की ब्रांडिंग दी गई है, यहाँ पे स्पार्क लिखा है, ए आई कैम, यहाँ पे एल ई डी फ्लैश है और यहाँ पे रियर कैमरा है। और आगे की तरफ ये सिक्स पॉइंट वन इंच का डिस्प्ले है। मैं इसको भी रख देता हूँ, इसके बारे में आपको डिटेल में बताएंगे। पहले बॉक्स में देख लेते हैं और क्या क्या है। बॉक्स में यहाँ लिखा है twelve plus one month warranty, एक साल से ऊपर की वारंटी है इसमें, एक महीना ज़्यादा टू बी प्रिसाइज। फिर यहाँ पे आपको एक क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाती है, एक रिमूवेबल बैटरी है। हमने बहुत समय के बाद कोई ऐसा फ़ोन देखा है जिसमें बैटरी रिमूवेबल है। ज़्यादातर फ़ोन जो आजकल आ रहे हैं वो यूनिबॉडी हैं और उसमें बैटरी उनके अंदर ही होती है, नॉन रिमूवेबल होती है। बट यहाँ पे तीन हज़ार एम ए एच की बैटरी दी गई है जो कि रिमूवेबल है। साथ ही यहाँ मिल जाती है आपको U S B to micro U S B data cable. यहाँ पे मिल जाता है एक चार्जर, और इस चार्जर की जो करंट रेटिंग है वो है five volt one point two ampere, यानी ये छः वाट का चार्जर है। तीन हज़ार एम ए एच की बैटरी है और छः वाट का चार्जर है। और बॉक्स में और कुछ नहीं है, ईयरफोन्स वगैरह इंक्लूडेड नहीं है इसमें। और आइए फ़ोन की तरफ वापस आते हैं। अब क्योंकि इसमें रिमूवेबल बैटरी है तो I am sure इसका बैक खुलता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा गैप दिया गया है तो इसको खोल लेते हैं। मुझे बड़ा नॉस्टैल्जिक लग रहा है, ऐसा लग रहा है पुराने ज़माने में आगे जब फ़ोन के बैक खुला करते थे, वहाँ पे हम सिम डालते थे, तो आज ये फ़ोन हमें थोड़ा पुराने ज़माने में ले जाता है। यहाँ पे आपको दो नैनो सिम कार्ड स्लॉट मिलते हैं, एक micro S D card slot मिलता है, तो थ्री कार्ड स्लॉट सिस्टम है। यहाँ पे सिक्सटीन प्लस टू लिखा है। इस फ़ोन में एक्चुअली सिक्सटीन जी बी की इंटरनल मेमोरी है और टू जी बी की रैम है, इसलिए शायद यहाँ सिक्स प्लस टू लिखा है। यहाँ पे अब इसको बंद करते हैं ढक्कन को, तो आपने देख ही लिया होगा ये जो बैक है ये प्लास्टिक का है, काफ़ी ग्लॉसी मटेरियल है, फिनिशिंग जो है वो काफ़ी इंप्रेसिव लगी। राइट हैंड साइड पे देखें तो तीन बटन्स दिए गए हैं, पावर की है और ये वॉल्यूम रॉकर्स हैं। लेफ्ट साइड टोटली क्लीन है। बॉटम पे देखा जाए तो एक चार्जिंग पोर्ट है, three point five M M का ऑडियो पोर्ट है, प्राइमरी माइक है और ऊपर की तरफ कोई सेकेंडरी माइक नहीं दिया गया है। पीछे की तरफ ए आई कैमरा है जो कि आठ मेगापिक्सल का है और एल ई डी फ्लैश के साथ आता है। और आगे की तरफ ये जो डॉट नोच में जो कैमरा दिया गया है फाइव मेगापिक्सल का कैमरा है। दोनों ही कैमराज ए आई सपोर्ट करते हैं। मैं इसको फटाफट से सेटअप कर लेता हूँ और इसको टेस्ट करते हैं। फ़ोन को हमने कर लिया है फटाफट से सेटअप। ये आता है हाई ओ एस के साथ जो कि एंड्रॉयड नाइन पे बेस्ड है, और ये है इसका डिस्प्ले जो सिक्स पॉइंट वन इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले है। इसका डिस्प्ले रेजोल्यूशन ठीक ठाक है, साइज़ के हिसाब से डिस्प्ले ठीक दिखता है। ये ऑटोमेटिक ब्राइटनेस पे सेट है और लगभग अस्सी नाइन्टी परसेंट ब्राइटनेस पे है। इसको अगर मैं फुल ब्राइट कर दूं तो कुछ ऐसा दिखता है। बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है, हो सकता है आउटडोर में आपको विजिबिलिटी का थोड़ा बहुत इशू फील हो, because इसका स्क्रीन ब्राइटनेस मैं कहूँगा कि बुरा नहीं है लेकिन बहुत अच्छा भी नहीं है, समवेयर एवरेज है। रिस्पॉन्सिवनेस की बात करें तो ठीक ठाक रिस्पॉन्सिव फील हो रहा है। एक बार कुछ ऐप्स खोल के देखते हैं यहाँ पे।
इस फ़ोन में ज़्यादा परफॉर्मेंस आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि थोड़ा लो कॉस्ट का फ़ोन है। इसमें आपको सिर्फ दो जी बी की रैम मिलती है और साथ ही में मिलता है एक मीडियाटेक का Helio A twenty two processor जो टू गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर प्रोसेसर है। आइए इसके कैमरास टेस्ट करते हैं और देखते हैं इसके कैमरास कैसे चलते हैं। इसमें ए आई कैमरा है रियर में, तो आपको आठ मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है पीछे, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर यूज़ करता है। अब ए आई कैमरा का मेगापिक्सल से कोई खास लेना देना नहीं होता। ए आई का मतलब है कि वो सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करके उसको पिक्चर को एनहेंस करने की कोशिश करता है। तो ए आई कैम है, ब्यूटी मोड है, यहाँ बोके मोड भी है, ए आर शॉट है और पैनोरामा। तो आपको कई तरह के इसमें कैमरा ऑप्शंस मिल जाते हैं। फ्रंट कैमरा की बात करें तो अब ये ए आर शॉट मोड में है। अब ये कई तरह के स्टिकर्स अप्लाई कर सकते हैं आप इससे। आप देख रहे हैं काफ़ी फंकी मोड है। पीछे चलते हैं, पोर्ट्रेट मोड भी है जो एज डिटेक्शन के लिए काम करता है, ब्यूटी मोड है और ए आई कैम है। तो फीचर्स जो ये दिखा रहा है, एच डी आर दिखा रहा है ऑटोमेटिक, तो इसमें काफ़ी सॉफ्टवेयर वाइज काफ़ी लोडेड दिखा रहा है, बट क्या उसका रिजल्ट अच्छा आ रहा है, पाँच मेगापिक्सल की पिक्चर क्या आपको अच्छी लग रही है, वो देखते हैं एक बार। आ, थोड़ा बहुत नॉइज़ है इमेज में, बट क्लैरिटी ठीक ठाक है, फ्रेम काफ़ी वाइड है। और ये जो हमने रियर कैमरा से फ़ोटो ली है इसमें भी आप देख सकते हैं कलर्स काफ़ी एक्यूरेट हैं, डिटेलिंग जो है वो अच्छी है। आ, इस ऑब्जेक्ट पे भी थोड़ा सा जूम करके देखते हैं, ये भी अच्छा है। तो मैं ये कहूँगा कि इसके कैमराज, इसकी जो प्राइस सेगमेंट है, जो इसकी कीमत है साढ़े पाँच हज़ार की, उस हिसाब से अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तीन हज़ार एम एच की बैटरी के साथ आता है और इसमें आपको दो जी बी की रैम और सोलह जी बी की रोम मिल जाती है। अगर आप पबजी या ऐसी कोई हैवी गेम्स खेलना चाहते हैं तो उसके लिए मैं इस फ़ोन को रेकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि इसका परफॉर्मेंस बहुत बेसिक है। तो हैवी गेम्स खेलने के लिए आपको शायद थोड़ा और पैसा खर्च के थोड़ा और हाई परफॉर्मेंस फ़ोन लेना चाहिए। ये फ़ोन शायद आपकी उम्मीदों पे खरा ना उतरे, बट अगर आपको कैजुअल इंटरनेट ब्राउजिंग करनी है, सिर्फ फ़ोन कॉल्स करने हैं और थोड़ा बहुत व्हाट्सएप वगैरह यूज़ करना है, उस मामले में ये ठीक है। इसमें कुछ एप्लीकेशंस पहले से प्री इंस्टॉल्ड आ रही हैं जो कि थोड़ी ज़्यादा है मेरे पसंद के हिसाब से, बट कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। आप चाहें तो इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि ये इसमें गेम डली हुई है और अगर ये मुझे नहीं चाहिए तो मैं इसको अनइंस्टॉल कर दूंगा और ये यहाँ से हट जाएगी। आ, साथ ही में अगर मैं इसको कंपेयर करूँ Redmi Go के साथ तो वो आता है चार हज़ार पाँच सौ की कीमत पे। अगर इसके ब्लूटूथ की वैल्यू हम अलग कर दें, पाँच हज़ार पाँच सौ में आपको ये मिल रहा है, साथ में आठ सौ का ब्लूटूथ मिल रहा है, तो ये चार हज़ार सात सौ आपको पड़ता है। लेकिन Redmi Go की कंपैरिजन में इसमें बड़ा डिस्प्ले है, इसमें थोड़ा बेटर दिखने वाला डिस्प्ले है, इसका जो डिज़ाइन है वो उससे बेटर दिखता है। इसमें आपको दो जी बी रैम मिलती है, उसमें एक जी बी मिलती है, उसमें आठ जी बी की इंटरनल मेमोरी है, इसमें सोलह जी बी की है। तो अगर आप उस हिसाब से देखो तो Redmi Go से ये काफ़ी बेहतर फ़ोन है in terms of design and specifications as well. उसमें आपको स्नैपड्रैगन का फोर ट्वेंटी फाइव चिपसेट मिलता है जो कि बहुत अच्छा भी नहीं है, बहुत बुरा भी नहीं है, लेकिन इससे स्लो है। वो वन पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है। प्लस इसका जो ओवरऑल जो फील है वो थोड़ा बेटर फ़ोन वाला है, क्योंकि इसमें एंड्रॉयड का गो सॉफ्टवेयर नहीं है। तो आप गो नाम से कंफ्यूज नहीं हो। Tecno Spark Go का मतलब ये नहीं है कि एंड्रॉयड गो पे काम करता है, ये बस एक सस्ता फ़ोन है, ये एक बजट फ़ोन है उन लोगों के लिए है जो शायद ज़्यादा महंगा फ़ोन अफोर्ड नहीं कर सकते। और साथ ही में इसमें आपको फेस अनलॉक जैसे फीचर भी मिल जाते हैं। तो आइए फेस अनलॉक इसका ट्राई करते हैं एक बार। तो मैंने इसको अभी फेस अनलॉक से अनलॉक किया। अभी मैं कैमरा के पीछे छुपा हुआ हूँ। अगर मैं कैमरा से पीछे से थोड़ा बाहर आ जाता हूँ और ये फ़ोन फ्रंट कैमरा मेरे फेस को देखता है तो ये अनलॉक हो जाता है। मैं आपको इसका डेमो दोबारा से दिखाता हूँ। अभी ये लॉक्ड है और अब ये खुल गया है। तो ये मैंने फेस अनलॉक के थ्रू इसको अनलॉक किया है, तो फेस अनलॉक भी इसका ठीक ठाक से काम कर रहा है। तो क्या आपको ये फ़ोन खरीदना चाहिए साढ़े पाँच हज़ार की कीमत पे? आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि साढ़े पाँच हज़ार की कीमत में आपको बेस्ट फ़ोन मिल रहा है, लेकिन ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है, ठीक ठाक है। आप और भी फ़ोन्स देख सकते हैं, बट अगर आपको ये पसंद आ रहा है और आप खरीदना चाहते हैं तो मैं इसके बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। अगर ये फ़ोन पसंद आया हो आ, तो हमें नीचे कमेंट्स में बताएं। आपको वीडियो पसंद आया हो तो थम्स अप करके लाइक ज़रूर करें। हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको हमारे हिंदी वीडियोस किस तरह से लग रहे हैं, कैसे लग रहे हैं। आपसे अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बजाना ना भूलें, घंटा ज़रूर दबाएं। और हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपका दोस्त Rohit Khurana आपसे विदा लेता हूँ। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।